Hello everyone, welcome to my channel. आज मैं आपके साथ यूकेजी का लेटेस्ट सिलेबस शेयर करने जा रही हूँ जो cbse एंड आईसीएसई बोर्ड पर बेस्ड है, जिसमें मैं इंग्लिश, मैथ, हिंदी, ईवीएस का कंप्लीट सिलेबस शेयर करने वाली हूँ। तो शुरू करते हैं वीडियो। फर्स्ट सब्जेक्ट है इंग्लिश, जिसमें नंबर वन है letters A to Z. UKG में बच्चों को A to Z capital and small combination letters की प्रैक्टिस करवाई जाती है। नंबर टू है साउंड्स ऑफ लेटर्स। सभी लेटर्स के फोनिक साउंड बच्चों को सिखाए जाते हैं। फॉर एग्जांपल उन्हें ए साउंड्स ए, बी साउंड्स ब, सी साउंड्स क, इस तरह से सिखाया जाता है। नंबर थ्री है objects related to each letter. A to Z each letter से जो ऑब्जेक्ट होते हैं, for example A for apple, B for ball, C for cat, इस तरह से उन्हें सिखाया जाता है। पिक्चर की हेल्प से उन्हें ये सिखाते हैं। नंबर फोर है C V C birds. C V C birds में बच्चों को A E I O U family से जितने भी बर्ड्स हैं उनको लिखवाया और याद करवाया जाता है। नंबर फाइव है अपोजिट बर्ड्स। बच्चों को अपोजिट वर्ड्स भी लर्न करवाया जाता है। फॉर एग्जांपल डे का अपोजिट होता है नाइट, इस तरह से उन्हें याद करवाया जाता है। नंबर सिक्स है पोजिशनल वर्ड्स। पोजिशनल वर्ड्स में बच्चों को in, on, under and near को डिफरेंट एग्जाम्पल्स की हेल्प से समझाते हैं। नंबर सेवन है राइमिंग वर्ड्स। बच्चों को राइमिंग वर्ड्स भी सिखाया जाता है। राइमिंग वर्ड्स वैसे वर्ड्स होते हैं जिनके लास्ट के टू लेटर्स सेम होते हैं और उनका साउंड भी सेम होता है। फॉर एग्जांपल हैट का राइमिंग वर्ड है मैट, कैट। नंबर एट है एक्शन वर्ड्स। एक्शन वर्ड्स में बच्चों को डिफरेंट एक्शंस के बारे में बताते हैं। For example dancing, running, swimming.
Number nine blend word. Ten A an articles. बच्चों को आर्टिकल्स के बारे में बताते हैं कि कहाँ पर ए का यूज करना है एंड कहाँ पर एन का यूज़ करना है।
नंबर इलेवन है दिस दैट. बच्चों को दिस दैट के यूज़ के बारे में बताते हैं। उन्हें इस तरह से बताते हैं कि कोई भी सिंगल ऑब्जेक्ट अगर हमारे पास है तो उसके लिए दिस का यूज़ करते हैं और कोई भी सिंगल ऑब्जेक्ट हमसे दूर है तो उसके लिए दैट का यूज़ करते हैं। नंबर ट्वेल्व है दीज दोज. उसी तरह से मोर देन वन थिंग हमारे पास में है तो उसके लिए दीज का यूज़ करते हैं और मोर देन वन थिंग हमसे दूर है तो उसके लिए दोज का यूज़ करते हैं। नंबर थर्टीन है वन एंड मेनी। इसे बच्चों को पिक्चर की हेल्प से समझाया जाता है। नंबर फोर्टीन है यूज़ ऑफ हिज हर। इसमें बच्चों को बताते हैं कि ही वर्ड्स के लिए हिज का और सी वर्ड्स के लिए हर का यूज़ करते हैं। फॉर एग्जांपल ही वर्ड्स में बॉयज़, ब्रदर, फादर, ग्रैंडफादर के लिए हिज का यूज़ करते हैं and girl, sister, mother and grandmother के लिए हर का यूज़ करते हैं। नंबर फिफ्टीन है सिंगुलर एंड प्लूरल। बच्चों को पिक्चर की हेल्प से सिंगुलर एंड प्लूरल समझाते हैं। फॉर एग्जांपल बॉय का प्लूरल बॉयज़। नंबर सिक्सटीन है use of is am. Is am के यूज़ के बारे में बताते हैं कि ही सी इट के लिए इज़ का यूज़ करते हैं एंड I के लिए एम का यूज़ करते हैं। नंबर सेवनटीन है रीडिंग स्मॉल पैसेज। बच्चों को स्मॉल पैसेज रीडिंग करवाई जाती है। नंबर एटीन है साइट वर्ड्स। बच्चों को साइट वर्ड्स लिखवाया जाता है और उन्हें याद भी करवाया जाता है। नंबर 19 है पिक्चर कंपोजिशन। इसमें एक पिक्चर दी रहती है और बच्चों को उससे रिलेटेड क्वेश्चन का आंसर देना होता है। तो ये था इंग्लिश का सिलेबस।
नेक्स्ट सब्जेक्ट है मैथ, जिसमें नंबर वन है नंबर्स वन टू टू हंड्रेड। बच्चों को वन टू टू हंड्रेड तक ओरल रिटन सिखा दिया जाता है। नंबर टू है number names one to hundred, one to hundred तक उन्हें नंबर नेम्स लर्न करवाते हैं। नंबर थ्री है back counting one hundred to zero, hundred to zero तक उन्हें बैक काउंटिंग भी सिखाते हैं। नंबर फोर है बिफोर आफ्टर बिटवीन नंबर, उन्हें वन टू हंड्रेड तक बिफोर आफ्टर बिटवीन नंबर भी कराते हैं। नंबर फाइव है एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन, इसमें उन्हें पिक्चर एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन सिखाते हैं and one digit addition and subtraction भी सिखाते हैं। नंबर सिक्स है signs, greater than smaller than and equal सिखाते हैं। नंबर सेवन है स्किप काउंटिंग, वन टू एंड फाइव का स्किप काउंटिंग सिखाते हैं। नंबर एट है काउंट एंड राइट, ऑब्जेक्ट को काउंट करके लिखना रहता है। नंबर नाइन है circle the smallest number one to hundred, one to hundred तक में स्मॉलेस्ट नंबर को सर्कल करवाया जाता है। नंबर टेन है circle the biggest number, one to hundred तक में बिगेस्ट नंबर को भी आइडेंटिफाई करके सर्कल करवाया जाता है। Tens and ones one to hundred तक करवाते हैं। नंबर ट्वेल्व है असेंडिंग ऑर्डर, वन टू हंड्रेड तक उन्हें असेंडिंग ऑर्डर भी करवाते हैं। नंबर थर्टीन है डिसेंडिंग ऑर्डर, वन टू हंड्रेड तक बच्चों को डिसेंडिंग ऑर्डर भी करवाते हैं। Number fourteen time and money, उन्हें टाइम एंड मनी के बारे में भी बताया जाता है। नंबर फिफ्टीन शेप्स, शेप्स में बच्चों को triangle, circle, rectangle, semi circle, oval, diamond, इन सब शेप्स के बारे में बताया जाता है। Pre math concept, pre math concept में बच्चों को big small, front behind, in out, full empty, heavy light, tall short, thick thin, more and less के बारे में बताते हैं। पिक्चर की हेल्प से उन्हें सारे कॉन्सेप्ट्स को बताया जाता है। तो ये था मैथ का कंप्लीट सिलेबस। नेक्स्ट सब्जेक्ट है हिंदी, जिसमें नंबर वन है स्वर वर्ण। स्वर वर्ण में बच्चों को अ से अ तक ओरल एंड रिटन सिखाया जाता है। उन्हें अ से अनार, आ से आम, इस तरह से लर्न करवाते हैं। नंबर टू है व्यंजन वर्ण, क से ज्ञ, क से ज्ञ तक उन्हें ओरल एंड रिटन सिखाया जाता है। क से कमल, ख से खरगोश, ग से गमला, इस तरह से भी सिखाते हैं। नंबर थ्री है दो तीन चार अक्षर वाले शब्द, दो तीन चार अक्षर वाले अमात्रिक शब्द, मतलब बिना मात्रा वाले शब्द उन्हें जोड़ जोड़ कर लिखना सिखाते हैं। उसके बाद उन्हें अमात्रिक वाक्य, बिना मात्रा वाले वाक्य जैसे कलश भर, जय तट तक चल, जिसमें कोई मात्रा नहीं है, वैसे वाक्य भी लिखना और पढ़ना सिखाते हैं। नेक्स्ट है मौखिक। बच्चों को जो मौखिक कराया जाता है उनमें से है रंगों के नाम, फूलों के नाम, फलों और सब्जियों के नाम, जानवरों के नाम, दिनों के नाम, ये सब उन्हें मौखिक ही कराया जाता है। इन्हें पिक्चर्स को दिखाकर आ, हिंदी में उनके नाम बताए जाते हैं। नंबर फाइव है समान लय वाले शब्द, मतलब तुकांत शब्द, जैसे नहर, लहर, इस तरह से उन्हें लर्न करवाते हैं। नेक्स्ट सब्जेक्ट है ईवीएस, जिसमें नंबर वन है माई सेल्फ। माई सेल्फ में बच्चों को सेल्फ इंट्रोडक्शन बोलने के लिए बताया जाता है। नंबर टू है माई होम, होम के डिफरेंट पार्ट्स एंड उनके यूज़ के बारे में बताते हैं। नंबर थ्री है माई स्कूल, स्कूल के डिफरेंट पार्ट्स एंड उनके यूज़ के बारे में बताते हैं। नंबर फोर है बॉडी पार्ट्स, बॉडी पार्ट्स के नेम लर्न करवाया जाता है। नंबर फाइव है सेंस ऑर्गन्स, सेंस ऑर्गन्स के बारे में बताया जाता है। नंबर सिक्स है सीजन, सीजन में बच्चों को समर, विंटर, रेनी सीजन के बारे में बताते हैं कि इन सीजन्स में हम कैसे कपड़े पहनते हैं और कैसा खाना खाते हैं। नंबर सेवन है फ्रूट्स, वेजिटेबल्स एंड बर्ड्स के नेम लर्न करवाए जाते हैं। नंबर एट है एनिमल्स, एनिमल्स में बच्चों को wild, pet, farm and sea animals के बारे में बताते हैं। नंबर नाइन है animal and their young ones, animals के यंग वंस के नेम लर्न करवाए जाते हैं। नंबर टेन है animals and their sounds, animals कैसा साउंड करते हैं इसके बारे में बताते हैं। Number eleven animals and their homes, animals के होम को क्या कहते हैं इसके बारे में उन्हें बताया जाता है। नंबर ट्वेल्व है कम्युनिटी हेल्पर्स। नंबर थर्टीन है ट्रैफिक रूल्स, ट्रैफिक रूल्स के बारे में बच्चों को बताया जाता है। नंबर फोर्टीन है ट्रांसपोर्ट, ट्रांसपोर्ट में बच्चों को air, land and water transport के बारे में बताते हैं। सब कुछ उन्हें पिक्चर्स की एग्जाम्पल से ही सिखाया जाता है। नंबर फिफ्टीन है फेस्टिवल्स, इंडिया में जो मेन मेन फेस्टिवल होते हैं उसके बारे में उन्हें बताया जाता है। Number sixteen living and non living things के बारे में उन्हें बताया जाता है। Number seventeen parts of plant, plant के पार्ट्स के बारे में उन्हें बताया जाता है। Number eighteen importance of plant, plants का हमारे लाइफ में क्या इंपॉर्टेंस है इसके बारे में भी उन्हें बताते हैं। नंबर नाइनटीन है name of the months, months के नेम उन्हें लर्न करवाते हैं। Number twenty days of the week, week days के नेम लर्न करवाते हैं। Number twenty one national symbols, India के नेशनल सिम्बल्स के बारे में उन्हें बताते हैं। तो ये था ईवीएस का कंप्लीट सिलेबस। तो ये था यूकेजी का कंप्लीट सिलेबस। आई होप आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रही। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ।